हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। First of all thank you everyone, क्योंकि आप सब ने मेरे चैनल को इतना अच्छा प्यार और सपोर्ट दिया है दोस्तों, जिससे कि हमारे चैनल पे जो फर्स्ट 200 सब्सक्राइबर्स होते हैं वो हमने बहुत ही जल्दी क्रॉस कर लिया है दोस्तों। और मैं उम्मीद करता हूँ आपका ये प्यार और सपोर्ट आगे भी ऐसे ही जारी रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि अगर आपके पास कोई भी BS6 या फिर bs4 bikes है या फिर कोई भी bs6 bs4 scooter है, तो उसमें आप किस तरीके से बिना कोई wire कट किए, जी हाँ दोस्तों, बिना कोई wire कट किए headlight के लिए एक on/off switch install कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, और ये headlight के लिए on/off switch install करने का दो बहुत ही बड़ा रीज़न है दोस्तों। फर्स्ट रीज़न ये है कि आपका headlight जो है वो दिन भर ऑन होने की वजह से आपका जो headlight का लो बीम होता है वो ख़राब हो जाता है, जिस तरीके से मेरे बाइक का भी लो बीम ख़राब हो गया है दोस्तों। ठीक है, और जो सेकेंड डिसएडवांटेज इसका ये होता है कि आपके बाइक का जो बैटरी होता है, बैटरी वो भी दोस्तों बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। ठीक है, तो चलिए हम बाइक की तरफ चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ किस। तो दोस्तों हम अपने बाइक के पास आ चुके हैं और ये जो बाइक है ये है Hero Passion X Pro BS4 model दोस्तों। ठीक है, तो हमें स्विच इंस्टॉल करने के लिए ये जो headlight का फ्रंट वाइज़र है इसे खोलना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, और इसे खोलने के लिए टोटल हमें चार स्क्रू जो है वो लूज़ करना पड़ता है और उसमें से जो सबसे पहला स्क्रू है वो स्क्रू यहाँ पे है दोस्तों, आप देख सकते हो। इसके बाद जो दूसरा स्क्रू है वो यहाँ पे है और इसी तरीके से दो स्क्रू दूसरे साइड में भी है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई परेशानी ना हो ये वाइज़र खोलने में। तो यहाँ पे एक स्क्रू है और इसी तरीके से यहाँ पे भी एक स्क्रू है। तो अब मैंने जो चारों स्क्रू है उसे लूज़ कर लिया है। और ये वाइज़र खोलने का सबसे पहला स्टेप ये होता है कि नीचे की तरफ एक लॉक सिस्टम होता है दोस्तों, उसे हमें पहले लूज़ करना होता है। और उसे निकालने के लिए आपको दिखाता हूँ मैं, आपको यहाँ पे एक गैप जैसा दिखेगा, वहाँ पे आपको अपना उंगली डाल के जो ये लॉक है उसे बाहर की तरफ ऐसे पुश करना होता है। मैं प्रॉपरली कैमरा सेट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अपना उंगली डाला और इसे बाहर की तरफ ऐसे पुश किया, तो ये प्रॉपरली लॉक जो है वो निकल गया। इसके बाद जो वाइज़र है उसके सेंटर में भी एक ऐसे ही लॉक सिस्टम होता है, तो उसे निकालने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ आपको क्या करना होगा। तो उसे निकालने के लिए आपको headlight को कुछ इस तरीके से ऐसे पकड़ना होगा और नीचे की तरफ आपको headlight को पुश करना होगा। एक सेकंड, हाँ ये देखिए जो headlight है, headlight असेंबली प्रॉपरली पूरा बाहर आ चुका है दोस्तों।
और उसके बाद जो headlight का जो कपलर है उसे भी हम निकाल लेंगे ताकि हम प्रॉपरली यहाँ पे काम कर पाए और हमें कोई डिफ़िकल्टी काम करने में ना हो। तो जो headlight का कपलर है उसे भी मैं इस तरीके से निकाल ले रहा हूँ दोस्तों। तो headlight का जो कपलर है उसे हमने अभी निकाल लिया है। तो अब हम अपना काम शुरू कर सकते हैं। तो जो मैंने आप देख सकते हो headlight on off switch है उसे इंस्टॉल कर लिया है और उसका जो wire है उसे हमने प्रॉपरली इस तरीके से यहाँ पे ले लिया है और उसे हम जो वाइज़र के पीछे जगह होता है वहाँ से प्रॉपरली आगे की तरफ ले लेंगे कुछ इस तरीके। तो उसके बाद दोस्तों मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ। आप देख सकते हो जो कंपनी का स्टॉक स्विच है उसका जो wire है, जो मोटा सा wire आप देख सकते हो, वो भी wire उसी जगह से अपना जो वाइज़र में है अब आया है और जो हमारा पूरा काम है वो इसी wire के अंदर है दोस्तों। मैं आपको प्रॉपरली दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो जो कंपनी का स्टॉक स्विच है उसका प्रॉपर एक मोटा wire वाइज़र के अंदर आया है। तो इसके अंदर हमें क्या करना है, इसके अंदर हमें येलो कलर का wire ढूंढना है दोस्तों, क्योंकि जो येलो कलर का wire होता है वही wire हमारा headlight का wire होता है दोस्तों। तो हमें येलो कलर का wire देख सकते हैं मिल गया है। तो उस कपलर को हम अभी ऐसे बाहर निकाल लेंगे दोस्तों। हमने कपलर को प्रॉपरली बाहर निकाल लिया है। आप देख सकते हो इसी कपलर में येलो कलर का wire हमें मिल गया है। तो अब हमें क्या करना है, हमें जो येलो कलर का wire था उसे इस कपलर से बाहर निकाल लेना है। तो उस येलो कलर के wire को बाहर निकालने के लिए हमें इस तरीके का कुछ सेफ्टी पिन लगने वाला है और वो हम सेफ्टी पिन को जो कपलर का लॉकिंग सिस्टम होता है उसे वहाँ पे इंसर्ट करके जो येलो कलर का wire है उसे पीछे से हम बाहर खींच लेंगे। अब एक इम्पोर्टेंट बात बोलना चाहता हूँ दोस्तों, बहुत सारे लोग गलती यहीं पे कर देते हैं। वो क्या करते हैं, इस, इस येलो कलर के wire को कट कर देते हैं। तो हमें ये नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हो जो येलो कलर के wire को एक थिम्बल लगा है, उस तरीके का थिम्बल हमें एक अरेंज करना पड़ेगा और वो थिम्बल हमें कहीं पर भी जो बाइक रिपेयरिंग शॉप होता है वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो हमने थिम्बल अरेंज कर लिया है और उस थिम्बल को हम क्या करेंगे, आप देख सकते हो जो स्टॉक येलो कलर का wire हमने निकालता है उसी तरीके का थिम्बल हमने अरेंज कर लिया है दोस्तों, ठीक है। अब हम इस थिम्बल को जो हमने ON/OFF switch लगाया headlight के लिए उसके किसी एक wire में जॉइन कर लेंगे। आप देख सकते हो मैंने प्रॉपरली उस थिम्बल को ON/OFF switch के एक wire में जॉइन कर लिया है और उसे प्रॉपरली हीट श्रिंक ट्यूब से प्रॉपरली उसे सिक्योर कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, जहाँ से हमने येलो कलर का wire कपलर से निकाला था तो उसकी जगह पे हम ये wire को डाल देंगे दोस्तों। तो उससे पहले हम जो थिम्बल का लॉक सिस्टम है उसे ठीक करेंगे और उसे ठीक करने के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये लॉक सिस्टम है, इसे हम बस थोड़ा सा बाहर कर देंगे। तो इससे ये होगा, जब हम इस वायर को कपलर में डालेंगे तो ये प्रॉपरली अपनी जगह पे लॉक हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये जो येलो कलर का वायर है इसे हमने कपलर से निकाला था, ठीक है, और ये headlight का वायर है। तो उसकी जगह पे जो हमने ON/OFF switch लगाया है उसमें हमने सेम उसी तरीके का एक थिम्बल अटैच किया है। आप देख सकते हो सेम उसी तरीके का थिम्बल हमने ON/OFF switch के एक वायर में अटैच किया है, उसे हम उसकी जगह पे कपलर में डाल देंगे दोस्तों, इस तरीके से। आपको मैं दिखाता हूँ प्रॉपरली। आप देख सकते हो हमने उस वायर को प्रॉपरली कपलर में डाल दिया है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे हमारा 50% काम ख़त्म हो जाता है दोस्तों। और अगर आपको इसके आगे का स्टेप नहीं फॉलो करना है तो आप नहीं भी कर सकते हो। बस आपको करना ये होगा कि आपको जो ये येलो कलर का वायर हमने जो कपलर से निकाला था वो वायर और जो ON/OFF switch का दूसरा वायर जो बचता है वो वायर को ज्वाइन कर देना है दोस्तों, कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे टेप मार देना है, तो आपका जो ON/OFF switch है वो काम करने लगेगा। लेकिन मैं इसको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने वाला हूँ और मैं इसको एक कपलर टाइप में कन्वर्ट करने वाला हूँ। उसके लिए मुझे एक इस तरीके का थिम्बल लगने वाला है और ये जो थिम्बल है आप देख सकते हो यहाँ पे ये कपलर टाइप काम करने वाला है, ये यहाँ पे लग जाएगा। और जो येलो कलर का स्टॉक जो कंपनी का वायर हमने निकाला था उसे मैं यहाँ पे इस तरीके से लगा दूँगा। तो थिम्बल लगाने के बाद जो हमारा कपलर सिस्टम है वो एकदम रेडी हो गया है दोस्तों, आप देख सकते हो। तो इसके बाद हमें इस एरिया को सिक्योर करना है। तो इसे सिक्योर करने के लिए मैं श्रिंक ट्यूब लूँगा और जहाँ पे हमने ये थिम्बल लगाया था जो येलो कलर के वायर में, वहाँ पे हम श्रिंक ट्यूब को इस तरीके से लगा के हीट गन से इसे हम टाइट कर देंगे दोस्तों। ठीक है, तो हमने येलो कलर के वायर को श्रिंक ट्यूब लगा के उसे सिक्योर कर लिया है और हमारा कपलर सिस्टम रेडी हो गया है। तो जो हमारा एक wire ON/OFF switch से आ रहा था उसे हम प्रॉपरली यहाँ पे फिट कर देंगे इस तरीके से। आप देख सकते हो हमारा वायरिंग टोटली कंप्लीट हो गया है। तो इसके बाद जो रेड कलर का कपलर हमने निकाला था तो उसको हम प्रॉपरली उसके जगह पे लगा देंगे। तो ये जो रेड कलर का कपलर है आप देख सकते हो हमने प्रॉपरली उसके जगह पे फिट कर दिया है। तो ये जो वायर यहाँ वहाँ पे हुआ है इसे हम प्रॉपरली उसके अंदर डाल के इस तरीके से उसके जगह पे हम उसे प्रॉपरली फिट कर देते हैं ऐसे।
आप देख सकते हो हमने इसको यहाँ पे प्रॉपरली ऐसे लगा दिया है। तो अब हम चेक करते हैं कि हमारा काम ठीक से हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो उसके लिए हमें जो headlight का कपलर है उसे उसकी जगह पे वापस लगाना होगा, कुछ इस तरीके से। अब हम देखते हैं कि हमारा headlight का on off switch काम करता है या फिर नहीं करता है। तो हमने की ऑन कर लिया है, अब देख सकते हो हमारा डीआरएल जल रहा है और गाड़ी ऑन करते ही हमारा headlight on हो गया है, क्योंकि हमारा headlight का on off switch on था। तो हमने अभी स्विच ऑफ कर लिया है, स्विच ऑन आप देख सकते हो ऑफ कर लिया, ऑन कर लिया है। तो हमारा काम एकदम टोटली सक्सेसफुली डन हो गया है दोस्तों। तो इसके बाद हम वाइज़र को फिट करते हैं। तो वाइज़र फिट करने के लिए सबसे पहले जो हमने नीचे का लॉक निकाला था उसे सबसे पहले हमें वापस उसके जगह पे लगाना है। तो इस तरीके से पुश करके आप इसे लगा सकते हो। उसके बाद तो इसके बाद दोस्तों मैंने आपको बताया था कि headlight के सेंटर में भी एक लॉक है, तो उसको लगाने के लिए हमको headlight पे यहाँ पे हाथ रख के headlight को अंदर की तरफ पुश करना होगा दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है और आप मेरे वीडियो से कनेक्ट कर पाते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों, और इस वीडियो को लाइक करे बिना ना जाना दोस्तों, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हो हमने वाइज़र को प्रॉपरली फिट कर लिया है। इसके बाद जो हम चारों स्क्रू है उसे भी लगा लेंगे, ठीक है। तो हम एक इवनिंग टेस्ट करते हैं। आप देख सकते हो हमने जो हमारे बाइक का इग्निशन होता है उसे ऑन कर लिया है, और आप देख सकते हो अभी headlight ऑफ है। इसके बाद आप देख सकते हो headlight on कर लिया है, headlight off, headlight on, headlight off, मतलब हमारा स्विच एकदम प्रॉपरली काम कर रहा है। और हम पास भी मार के देखते हैं, देखो पास भी प्रॉपरली काम कर रहा है, तो प्रॉपरली सब कुछ काम कर रहा है। तो Thank You दोस्तों, stay tune for my next video.